Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel the divine light tarot. Guys, आज का जो वीडियोस का टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि लोग आपके कौन से रूप को देखना पसंद करते हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। तो चलते हैं हमारी रीडिंग की ओर और, देखते हैं कि लोग आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप वहां से मुझे कॉल मैसेज कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारी रीडिंग की ओर और, देखते हैं कि लोग आपके कौन से रूप को देखना पसंद करते हैं, किस रूप को देखना लोग आपके पसंद करते हैं, मतलब आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं। The lovers का कार्ड है, जो पहला कार्ड आ रहा है वो आ रहा है the lovers का। सेकंड कार्ड जो आ रहा है वो आ रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल्स। कल जो थी मैंने रीडिंग नहीं डाली थी, और क्योंकि कल ना मेरा फास्ट था हरतालिका तीज का, तो इस कारण से कल जो था वो गैप हो गया था रीडिंग का, है ना, तो वीडियो नहीं अपलोड किया था कल मैंने। तो लोग आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं, नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। लोग आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं, seven of swords, page of swords. लोग आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं, three of cups, wheel of fortune. लोग आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं, high priestess, five of wands, ace of pentacles. And bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है टेम्परेंस। कुछ कार्ड्स और हम लेंगे यहाँ पर, प्रिज्म ओरेकल कार्ड से लेंगे कुछ हम कार्ड। तो लोग आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं, लोग आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं।
सैडनेस का कार्ड है, growth, determination, peace, pain and rejection. And bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है प्रोटेक्शन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपकी राशियों की, क्योंकि बहुत सारे लोग राशि के अनुसार से, अ, जो है अपनी रीडिंग को आगे बढ़ाते हैं या देखना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर आपकी राशि धनु हो सकती है, आपकी राशि स्कॉर्पियो हो सकती है, आपकी राशि मिथुन हो सकती है, आपकी राशि यहाँ पर तुला और कुंभ हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ जून हो सकता है, मार्च हो सकता है, सितंबर हो सकता है, जुलाई हो सकता है, जनवरी हो सकता है, मई हो सकता है, फरवरी हो सकता है, अक्टूबर हो सकता है और मार्च मैंने आपको बता ही दिया, मार्च हो सकता है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। तो लोग आपके किस रूप को देखना पसंद करते हैं? तो सबसे पहला जो ओवरऑल जो एनर्जी निकल कर आ रही है वो आ रही है टेम्परेंस की एनर्जी। तो लोग आपको एक बैलेंस्ड एनर्जी के रूप में देखना पसंद करते हैं। बैलेंस्ड एनर्जी मीन्स एक सधा हुआ इंसान, एक बैलेंस्ड इंसान, एक मैच्योर्ड इंसान, एक ऐसा इंसान जो कि अपने इमोशंस पर कंट्रोल कर सकता है, जो अपने इमोशंस को काबू कर सकता है, फ्लेक्सिबल रह सकता है सिचुएशन के हिसाब से। अब टेम्परेंस की एनर्जी क्या हुई? टेम्परेंस कार्ड हमें बताता है कि हार्मनी, बैलेंस्ड, बिल्कुल बैलेंस्ड पर्सनालिटी, बैलेंस एनर्जी। तो बैलेंस एनर्जी किसकी होती है? देखिए, हर एक इंसान के अंदर दो तरह की एनर्जी होती है। एक होती है मेल, सॉरी, एक होती है मस्क्यूलाइन एनर्जी और एक होती है फेमिनाइन। दोनों का बराबर रूप होता है बैलेंस्ड रूप में। हर एक इंसान, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, उस इंसान के अंदर ये दोनों एनर्जी होती है, मस्क्यूलाइन भी होती है, फेमिनाइन भी होती है। दया का भाव एक फीमेल में भी पाया जाता है, एक मेल में भी पाया जाता है। इसी तरह से अग्रेशन का, ईगो का भाव जो है वो एक मेल और फीमेल दोनों में पाया जाता है। तो जब दोनों एनर्जी का एक इंसान के अंदर जब बैलेंस होता है तो उसको हम टेम्परेंस एनर्जी बोलते हैं। तो आपको लोग इस एनर्जी में, बैलेंस्ड एनर्जी में ओवरऑल अगर हम देखें तो बैलेंस्ड एनर्जी में आपको लोग देखना पसंद करते हैं।
और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लवर्स का कार्ड आया है और लवर्स का कार्ड क्या बताता है? लवर्स का कार्ड भी ये बताता है बैलेंस्ड, क्योंकि यहाँ पर जेमिनाई एनर्जी है, है ना। जेमिनाई एनर्जी क्या बताती है आपको? लवर्स की एनर्जी कि आपका कन्वर्सेशन स्किल बहुत अच्छा है, आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा है, आपका जो बात करने का जो तरीका है ना वो बहुत अच्छा है। इस एनर्जी को लोग पसंद करते हैं, इस रूप को आपके देखना लोग पसंद करते हैं। मतलब आप ना एक तो क्या है, हर चीज़ की नॉलेज रखते हो, हर चीज़ को जानते हो और साथ-साथ जो एक बात करने का जो तरीका होता है, जो एक वे ऑफ टॉकिंग होता है, जो way of convincing other people होता है, वो लोगों को बहुत पसंद आता है। तो इस रूप को आपके लोग देखना बहुत पसंद करते हैं। थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। भले ही आपको कितनी ही नॉलेज हो, कितना ही एक्सपीरियंस हो, लेकिन आपकी जो एनर्जी है वो सपोर्टिंग एनर्जी है। आप लोगों को सपोर्ट करना पसंद करते हो, आप लोगों को गाइड करना, काउंसलिंग करना और समझाना, मतलब हेल्प करना, सपोर्ट करना। कई लोग ऐसे होते हैं ना कि जिनके पास नॉलेज होती है वो किसी को देना नहीं चाहते अपनी नॉलेज को, अपने एक्सपीरियंस को, लेकिन आपकी एनर्जी ऐसी है कि आप अपने नॉलेज, आप अपने एक्सपीरियंस से लोगों को गाइड करते हो, हेल्प करते हो, उनको सपोर्ट करते हो। तो ये वाली जो एनर्जी है ना, ये इस एनर्जी में, इस रूप में लोग आपको देखना पसंद करते हैं। नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी क्या बताती है कि आप पैनिक हो रहे हो, सिर्फ अपने लिए नहीं हो रहे हो, दूसरों के लिए भी हो रहे हो। पैनिक होना, स्ट्रेस में आना, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, ट्रॉमा में जाना, तो ज़रूरी नहीं है कि एक इंसान अपने लिए ही जो है परेशान होगा। जो इंसान दूसरों के लिए परेशान होता है वो एनर्जी में लोग आपको देखना पसंद करते हो। जब इंसान दूसरों के लिए परेशान होता है ना, तो वो दूसरों की हेल्प करने के लिए तत्पर रहता है। वो दूसरों को हमेशा ये कह सकते हैं कि दूसरों की भलाई में, दूसरों के कह सकते परमार्थ में अपना जीवन व्यतीत करता है। तो लोग आपको इस एनर्जी में देखना पसंद करते हैं। सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड ये बताता है कि आपको लोग इस एनर्जी में नहीं देखना पसंद करते। क्यों नहीं पसंद करते? चीटिंग वाली एनर्जी, धोखे वाली एनर्जी में लोग आपको देखना पसंद नहीं करते। कोई भी इंसान नहीं देखना पसंद करेगा, चाहे कितना ही बुरा इंसान हो ना, वो अच्छी चीज़ों को ही जो है लाइक करेगा, लेकिन वो अपनी गलतियों को भूल जाएगा कि मैं कहीं ना कहीं गलत हूँ और लाइक मैं अच्छी चीज़ों को कर रहा हूँ। तो लोग आपको जो है, चाहे कितने गलत इंसान हो, वो आपको इस एनर्जी में देखना कभी नहीं पसंद करेंगे। साथ साथ पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी क्या है? पेज ऑफ सोर्ड्स एक ऐसा इंसान है जो बिल्कुल दो टूक जवान जवाब देना पस, जानता है, तुरंत जवाब देता है, तुरंत रिप्लाई करता है, है ना। तो लोग इस एनर्जी में आपको नहीं देखना पसंद करते।
जवाब देने वाली, क्योंकि जो तो इस एनर्जी में लोग आपको प-, देखना पसंद नहीं करते। थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी, हमेशा खुशनुमा रहना, हमेशा खुश रहना, एंजॉय करना, पार्टी करना, एक अच्छा टाइम सबके साथ स्पेंड करना, लोग आपको इस एनर्जी में देखना पसंद करते हैं। द हाई प्रीस्टेस का कार्ड दिखा रहा है कि आपको लोग मिस्टीरियस एनर्जी में देखना पसंद नहीं करते। रहस्यमयी एनर्जी, रहस्यमयी एनर्जी कैसी होती है? जो लोग सीक्रेट छुपाते हैं, बहुत चुप रहते हैं, कुछ अपने बारे में बताते नहीं हैं, तो इस एनर्जी में लोग आपको पसंद नहीं करते। साथ साथ फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में, लड़ाई वाली एनर्जी में, कॉन्फ्लिक्ट वाली एनर्जी में लोग आपको देखना पसंद नहीं करते। हमेशा एक स्टेबल एनर्जी में लोग आपको पसंद करते हैं, चाहे वो मटेरियलिस्टिक चीज़ों के लिए स्टेबिलिटी हो, चाहे वो आपके व्यवहार में हो, आपको एक स्टेबल पर्सनालिटी के रूप में लोग देखना पसंद करते हैं। साथ साथ रिजेक्शन का कार्ड है। रिजेक्शन का कार्ड ये बताता है कि कई लोगों को आदत होती है ना कि हमेशा हाँ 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 बोलते, तो लोग उनकी कदर ज़्यादा नहीं करते जो लोग हमेशा हाँ में हाँ मिलाते, जो रिजेक्ट करना जानते हैं, जो ये कह सकते हैं एजर्टिव होते हैं, जो ना कहना पसंद करते, लोग आपको इस एनर्जी में पसंद करते हैं। पेन का कार्ड है, तो लोग कभी भी आपको जो है ऐसी एनर्जी में नहीं देखना चाहेंगे कि आप दूसरों को दुख दो, आप दूसरों को दर्द दो, परेशान करो। साथ साथ लोग ना आपको पीसफुल एनर्जी में देखना पसंद करते हैं, पीस एंड काम एनर्जी। साथ साथ डिटर्मिनेशन का कार्ड है, बहुत डिटरमाइंड पर्सनालिटी, मतलब डिटर्मिनेशन का कार्ड है तो मतलब बहुत डिटरमाइंड डिटरमाइंड एनर्जी में लोग जो है आपको देखना पसंद करते हैं। साथ साथ यहाँ पर जो है ग्रोथ का कार्ड है, है ना, तो लोग आपको ग्रोथ वाली एनर्जी, ग्रोथ वाली हमेशा लोग आपको आगे बढ़ते देखना चाहते हैं, हमेशा चाहते हैं कि आप ग्रो करो। और वो कौन चाहता है? जो वेल विशर्स होते हैं, जो आपको पसंद करते हैं, जो आपकी पर्सनालिटी को लाइक करते हैं, वो लोग पसंद करते हैं। साथ साथ यहाँ पर सैडनेस का कार्ड है, लोग आपको कभी भी दुखी देखना नहीं पसंद करते, इस रूप में कभी भी आपको देखना लोग पसंद नहीं करते। तो हमेशा इंसान को खुश रहना चाहिए, हंसते रहना चाहिए, क्योंकि दुख से क्या होता है, हम दूसरों को भी प्रभावित करते हैं, है ना। दूसरे लोग जो है, कभी भी इंसान को अपनी इमोशंस को दूसरों को जाहिर नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब आपके वीक पॉइंट्स लोगों को पता लग जाते हैं तो लोग उसका कई लोग मिसयूज़ भी करते हैं, तो आपको लोग इस एनर्जी में नहीं देखना पसंद करते। तो ये थी रीडिंग। आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching this video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।